Fighter चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने वाले हैं फिटर के क्वेश्चन का ये के रिवीजन, क्योंकि रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। हम बिना समय की बर्बादी किए रिवीजन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है कि कटिंग टूल की गति वेव के कारण वर्क सरफेस पर बना पैटर्न क्या कहलाता है। तो इस पैटर्न को हम सरफेस टेक्सचर कहते हैं। अब इसकी ट्रिक समझिए आप। यदि एग्जाम में पैटर्न पूछा जाता है पैटर्न, तो पैटर्न का आंसर होगा सरफेस टेक्सचर। यदि पैटर्न नहीं होता है, मान लीजिए ऐसा आता है क्वेश्चन के कटिंग टूल के द्वारा जो सरफेस पर विषमताएं बनती हैं तो उसका आंसर होगा रफनेस। ध्यान रखिए, यदि पैटर्न आता है तभी हम सरफेस टेक्सचर लगाएंगे, और यदि पैटर्न नहीं आता है तो हम उसका आंसर रफनेस लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिक्सचर एक ऐसा उत्पादन औजार है जो, यानी फिक्सचर का क्या कार्य होता है। फिक्सचर हमारा केवल जॉब को पकड़ता है और लोकेट करता है, तो इसका जो डी आंसर है वो राइट आंसर हो जाएगा। टूल के बारे में इसकी जो भी बातें हैं सारी बातें गलत होती हैं। फिक्सचर केवल जॉब को पकड़ता है और लोकेट करता है, ये आंसर जो है वो डी में दिया हुआ है, डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन, सेंटर होल को सुरक्षित करने के लिए बी प्रकार के सेंटर ड्रिल के काउंटर सिंकिंग भाग सम्मिलित होता है। देखिए इसमें, इसमें ये लिखा है सेंटर ड्रिल। देखिए सेंटर ड्रिल इसका कीवर्ड है मेन, तो सेंटर ड्रिलिंग जो होती है वो 120 डिग्री पर होती है। सेंटर ड्रिलिंग किसी भी लेथ मशीन पर जब जॉब को बांधा जाता है तो दोनों किनारों पर सेंटर ड्रिलिंग की जाती है, उसका कोण 120 डिग्री होता है। अगला, B I S metric thread की गहराई क्या होती है? एनी, एनी की मीट्रिक थ्रेड की गहराई क्या होती है? तो मीट्रिक थ्रेड की गहराई point six one three four P होती है। और भी थ्रेडों की गहराई आपको याद करना चाहिए बुक के द्वारा। अगला क्वेश्चन, ग्लोब वाल्व में प्राय प्रेशर होता है, यानी ग्लोब वाल्व जो होता है जो हमारे बहाव को कंट्रोल करता है, ये ग्लोब वाल्व कंट्रोल करने का काम करता है। तो कंट्रोल करने का काम जो होता है वो सीट के नीचे होता है। इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। Next question, B A screw thread का कोण क्या होता है? तो बी ए स्क्रू थ्रेड का कोण साढ़े सैंतालीस डिग्री होता है और बी ए का फुल फॉर्म होता है ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड। अगला क्वेश्चन हम करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन, स्क्रू थ्रेड के नीचे वाली सतह जहां दोनों साइडें मिलती हैं उसे क्या कहते हैं? चूड़ी की जहां नीचे दोनों साइडें मिलती हैं इसे हम रूट कहते हैं, और ऊपर जहां मिलती हैं दोनों साइडें इसे हम क्रेस्ट कहते हैं। और रूट और क्रेस्ट की ये लंबवत दूरी होती है, इसे थ्रेड की गहराई कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोल्ट का साइज कहाँ से माना जाता है? तो किसी भी बोल्ट का साइज, जैसे इस तरीके से हम बना देते हैं हेड को और इस तरीके से इसमें चूड़ी बना देते हैं, तो बोल्ट का साइज उसके सेंक के व्यास से लिया जाता है। देखिए इसमें लिखा है, कहीं लिखा है हेड की लंबाई और व्यास से थ्रेड के पिच से, गलत है, थ्रेड की लंबाई गलत है, हेड से, तो बोल्ट का साइज उसके हेड की लंबाई और व्यास से। वैसे ये आंसर मुझे ऐसा लगता है कि हेड की जगह इधर होना चाहिए सेंक, सेंक की लंबाई और व्यास से लिया जाता है। Next question, British standard institution के अनुसार लिमिट फिट की 21 टॉलरेंस होते हैं और 21 जो होते हैं 21 प्रकार के होते हैं। तो हमारे B S I British standard system में 21 ग्रेड के फिट होते हैं और 16 ग्रेड की टॉलरेंस होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा फिट, 21 ग्रेड के फिट और 16 ग्रेड की टॉलरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ड्राइव में स्लिपिंग की संभावना रहती है? तो आप जानते हैं बेल्ट ड्राइव जो होता है उसमें स्लिपिंग की संभावना सबसे अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए चित्र में दर्शाए गए थ्रेड का नाम लिखिए। तो मैं सभी आपको बता देता हूँ, ये स्क्वायर थ्रेड है जो ए नंबर पे है, बी नंबर पे जो है ये है हमारी मीट्रिक भी थ्रेड है, दूसरे नंबर पे दी गई है, ये सॉटू थ्रेड दी गई है ये, और लास्ट नंबर पे हमारी दी गई है ट्रिपेजोयल थ्रेड। इस थ्रेड का नाम है ट्रिपेजोयल थ्रेड, तीस डिग्री के कोण पर बना होता है। इसका आंसर है, इसका सही उत्तर छांट है। चोट, सीट पर चोट मारने के लिए, सीट पर चोट मारने के लिए किस हैमर का प्रयोग करते हैं? तो सीट पर चोट मारने के लिए मैलेट हैमर का उपयोग किया जाता है जो लकड़ी का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम कर देते हैं, रॉट आयरन का फोर्जिंग तापमान क्या होता है? तो किसी भी धातु का फोर्जिंग तापमान ज्ञात करने के लिए हम उसकी ट्रिक बता देते हैं। फोर्जिंग तापमान लगभग उसके मेल्टिंग टेम्परेचर का 100 से 150 डिग्री सी कम होता है। तो जैसे मान लेते हैं कि हमारा रॉट आयरन का गलनांक जो है 1600 डिग्री सी है, तो इसका फोर्जिंग तापमान हम इसमें 150 डिग्री कम कर देते हैं तो लगभग साढ़े चौदह सौ डिग्री सी के आसपास होगा। अब देख लीजिए सौ से चौदह सौ डिग्री किसी ऑप्शन में नहीं है, तो इसका फर्स्ट आंसर साढ़े तेरह सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि साढ़े चौदह सौ किसी ऑप्शन में है नहीं। माइल्ड स्टील की चिपिंग करते समय छेनी का झुकाव एंगल क्या होता है? तो माइल्ड स्टील की चिपिंग करने के लिए छेनी का झुकाव एंगल जो होता है, इंक्लाइंड एंगल साढ़े चौंतीस डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, निम्न में कौन सा विद्युत संयंत्र पर्यावरण प्रदूषण समस्याओं से मुक्त है? यानी हम ऐसे हमें विद्युत का निर्माण करना है और इसमें पर्यावरण प्रदूषण नहीं होना चाहिए। तो देखिए न्यूक्लियर में पर्यावरण प्रदूषण होता है, ताप में होता है जिससे कोयले के द्वारा बिजली बनती है, इसमें भी होता है, पहले में भी होता था, तीसरे वाले में भी डीजल में भी धुआं निकलता है। लेकिन हाइड्रो पावर जो होता है इसमें पर्यावरण प्रदूषण नहीं होता है, क्योंकि पानी गिरता है टरबाइन के ऊपर, टरबाइन लगी रहती है और टरबाइन जब घूमती है तो इससे हमारा जो है जनरेटर चलता है और बिजली का उत्पादन होता है, तो इसमें प्रदूषण बिल्कुल भी नहीं होता है। हम नेक्स्ट देखिए दूसरी स्लाइड में हम आ गए हैं, इसमें हमें बताना है अधिकतम क्लियरेंस। देखिए इसमें दिया गया है इस चित्र में, देखिए ये होल का साइज है, ये होल है जिसमें मैं कैपिटल एच लिख देता हूँ, ये शाफ्ट है इसमें मैं स्मॉल एच लिख देता हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन बच्चे छोड़ देते हैं, पर आपको नहीं छोड़ना है और क्वेश्चन भी नहीं छोड़ना है और वैकेंसी भी नहीं छोड़ना है और आपको बिल्कुल वैकेंसी में धड़ाधड़ आगे बढ़ना है और पास करना है। तो देखिए अधिकतम क्लियरेंस, अधिकतम क्लियरेंस का मतलब होता है होल का अधिकतम शाफ्ट का न्यूनतम। तो देखिए होल का अधिकतम देख लेते हैं, होल का अधिकतम हो जाएगा बीस पॉइंट जीरो टू फाइव और शाफ्ट का न्यूनतम, शाफ्ट का न्यूनतम हो जाएगा बीस पॉइंट ज़ीरो टू ज़ीरो। अब इसको हमें घटाना है, घटाएंगे हम इसमें देख लेते हैं। शाफ्ट का न्यूनतम बीस point zero two zero, shaft hole का अधिकतम बीस पॉइंट, अब घटाना है इसमें से हमें फाइव जीरो जीरो और पॉइंट, तो इसका जो न्यूनतम क्लियरेंस आएगा, सॉरी अधिकतम क्लियरेंस, अधिकतम क्लियरेंस जो आएगा इसका आएगा zero point zero zero five, जो किसी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसे इधर फाइव होना चाहिए, तो इसका ए आंसर राइट आंसर हो जाएगा। इसका न्यू जो अधिकतम क्लियरेंस आया, अधिकतम क्लियरेंस का सूत्र एक बार याद कर लीजिए, होल का अधिकतम माइनस शाफ्ट का न्यूनतम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, एक ड्राइवर पुली का व्यास। देखिए ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आता रहता है। डी वन एन वन बराबर डी टू एन टू। अब इसमें देख लेते हैं डी वन, देखिए ड्राइवर पुली का व्यास है जो चालीस है, तो ड्राइवर मैं आगे रखता हूँ और इसके आरपीएम जो है पाँच सौ दस है। अब ड्रिवन का मैं पीछे रखता हूँ, ड्रिवन पुली का व्यास एक सौ सत्तर है और एन टू हमें क्या करना है, निकालना है। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, सत्रह तीन ग्यारह तीस और चालीस का तीस में गुणा करें एक सौ बीस, तो एन टू की वैल्यू हमारी आ जाएगी एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस आर पी एम होंगे। अगला क्वेश्चन, नीचे गए चित्र में drilling machine spindle taper shank का मेल करें। इसमें ये क्वेश्चन जो है मेल करने के लिए आया है, लेकिन आपके में एक ही पूछा जाएगा, तो मैं बता देता हूँ आपको। ये ड्रिफ्ट लगाने का स्लॉट ए जो है ये लिफ्ट लगाने का स्लॉट है, और बी नंबर जो है बी ये टैंक है, बी टैंक दिखाया गया है, और सी जो है सेंक है, ये सी सेंक दिखाया गया है, और स्लॉट जो है देखिए ये स्लॉट बना हुआ है, ए को स्लॉट ही कहते हैं क्योंकि इससे ड्रिफ्ट डाली जाती है। आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट, डायल टेस्ट इंडिकेटर द्वारा मापा जाता है। तो डायल टेस्ट इंडिकेटर जो है सतह की ऊंचाई नीचाई को चेक कर देता है, तो थोड़े अंतर को बढ़ा करके बताता है। हिल्स एंड वैली को दिखाने वाले को डायल टेस्ट इंडिकेटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन, डायल टेस्ट इंडिकेटर के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी डायल टेस्ट इंडिकेटर का क्या सिद्धांत होता है। तो डायल टेस्ट इंडिकेटर जो होता है रैक एंड पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है, क्योंकि इसमें रेसिप्रोकेटिंग मोशन को डायल पर रोटेटिंग मोशन में कन्वर्ट किया जाता है। अगला, फीलर गेज का प्रयोग होता है, यानी फीलर गेज का क्या कार्य होता है। तो फीलर गेज दो पार्टों के मध्य का अंतर जांचने के लिए प्रयोग करता है, तो दो पार्टों के मध्य का अंतर जांचने के लिए फीलर गेज का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन, फीलर गेज का कार्य है, तो ये मैं बता चुका हूँ अभी। फीलर गेज पार्ट के मध्य के प्ले सेट करना पहले ऑप्शन में, इच्छित फिट प्राप्त करना, बाहरी माप। तो देखिए इसमें इसका सही आंसर होगा पार्ट के मध्य के प्ले या गैप को चेक करना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए इसकी एक ट्रिक होती है, लाल बटे कक्का, एल एल बटे डबल के ए, तो हमें जिसकी निकालना है पहली वाली जो वैल्यू होगी वो साइन की होगी, लाल एल से मतलब लंब होता है और के से मतलब कर्ण होता है। देखिए मैंने साइन थीटा की वैल्यू निकालना है हमें लंब, तो ये लंब है एल और ये हमारा जो है कर्ण है और ये हमारा आधार है। तो देखिए हमें सबसे पहले साइन थीटा की वैल्यू निकालना है, तो साइन थीटा की वैल्यू लंब बटे कर्ण यानी ए सी बटे बी सी, साइन थीटा का आंसर हो जाएगा ए सी बटे बी सी। तो ए सी बटे बी सी देखिए इसमें दिया गया है ए सी बटे बी सी साइन थीटा का अब इसके चाहो तो कॉस थीटा भी निकाल सकते हो, इसका खैर बी आंसर राइट आंसर होगा क्योंकि ए सी बटी बी सी किसी में नहीं दिया गया है। अब हम कॉस का भी निकालेंगे और टेन का भी निकालेंगे, पर एग्जाम में तीन में से एक कोई निकालने का आएगा। अगला बढ़ते हैं, देखिए इसमें भी एक क्वेश्चन दिया गया है, ये दो होल बने हुए हैं, एक ये होल है, एक ये होल है, ये और एक ये इधर पे सी नंबर पे होल है, इन होलों के बीच की हमें दूरी निकालनी है। तो इन दोनों के बीच की दूरी हमें कर्ण की वैल्यू निकालनी है, तो कर्ण की वैल्यू हम लगा लेंगे इसमें, ये नीचे साठ दिया गया है तो हम कॉस, कॉस की वैल्यू लगाएंगे इसमें, कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी बराबर लंब बटे आधार बटे कर्ण, सॉरी आधार सिक्सटी, सिक्सटी अपॉन एक्स, क्योंकि हमने दोनों के बीच की दूरी को एक्स मान लिया। और कॉस सिक्सटी की वैल्यू हमें रखना पड़ेगी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है एक बटे दो, अब एक बटे दो बराबर साठ अपॉन एक्स, हम इसका कैंची गुणा करेंगे तो इसका एक्स की वैल्यू एक सौ बीस आ जाएगी, तो इसका एक सौ बीस आंसर राइट आंसर होगा कि जो ए होल है और सी होल है इसके दोनों के बीच की दूरी जो होगी वो एक सौ बीस होगी। सेंटर गेज का प्रयोग किया जाता है, मैं पिछले स्लाइड में बता चुका हूँ कि सेंटर गेज का उपयोग टूल को कोण में सेट करने के लिए, तो पहला आंसर गलत है, टूल को कोण में सेट करना, फिट करना, टूल को सही हाइट पर सेट करना, तो इसका आंसर डी आंसर सही आंसर होगा क्योंकि टूल को सेंटर हाइट में सेट करने के लिए सेंटर गेज का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद है मीट्रिक चूड़ी के लिए बने टूल को चेक करने के लिए किस गेज का प्रयोग करते हैं, टूल को चेक करने के लिए, तो इसका आंसर भी सेंटर गेज ही होगा क्योंकि मीट्रिक चूड़ी काटने के लिए टूल को जब सेट करते हैं तो इसके लिए हम सेंटर गेज का ही प्रयोग करते हैं। साइन बार माप के मध्य की दूरी होती है, यानी साइन बार जो हमारा रहता है किसके, एक रोलर के मध्य से दूसरे रोलर के मध्य के बीच की दूरी होती है, वो साइन बार होती है, तो रोलर के मध्य के बीच की दूरी। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है, इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से समझिए। देखिए इसमें जो है एक सेंटर बना हुआ है ए डी और ए बी, तो इसको हमें भी ग्रुप का कोण बनाना है। इस चित्र को मैं, मैं ऐसे घुमा करके बना लेता हूँ, घुमा करके इस तरीके से, देखिए इसमें इस तरीके से बना हुआ है, इस तरीके से बना हुआ है ऐसे। तो इसमें जो है ये, ये कोण जो है ये थीटा बटे दो दिखाया गया है, ये थीटा बटे दो बीच का, और ये लंब जो है ये लंब है ए डी, ए और डी, देखिए इसमें ए बीच में लिखा गया है और डी ऊपर लिखा गया है, मैं अच्छे से लिख देता हूँ। ए बीच में है और डी नीचे ऊपर है, ए इधर है और डी ऊपर है, तो ए डी हो गया लंब, और इधर से ए से बी तक ये हो गया आधार। अब हमें टेन थीटा का सूत्र लगाना है, तो टेन थीटा अभी हमने बताया था, टेन थीटा बटे दो बराबर लंब लाल बटे कक्का अभी अभी बताया था, एल ए एल बटे डबल के ए, तो डबल के ए तो टेन थीटा का लास्ट वाला सूत्र होता है लंब बटे आधार, तो लंब हमारा होगा ए डी, तो ए डी हो जाएगा, और आधार हमारा होगा ए बी, तो ए बी, तो ए डी बटे ए बी देखिए किस में दिया गया है, ये डी आंसर में दिया गया है। ये वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें आधा अर्ध कोण निकालना था, तो इसमें अर्ध कोण में हमने ये लंब ए डी लिया और आधार ए बी लिया, क्योंकि टेन थीटा का सूत्र होता है लंब बटे आधार। इस टाइप के क्वेश्चन आपको भीड़ से अलग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, टेलीस्कोपिक गेज कहाँ से कहाँ तक माप लेता है? टेलीस्कोपिक गेज बारह दशमलव सात से एक सौ बावन दशमलव चार एम एम तक रीडिंग ले सकता है। अगला क्वेश्चन, साइन बार के मध्य ये क्वेश्चन हो चुका है, रोलर के मध्य के बीच की दूरी। अगला क्वेश्चन, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आ चुका है, नेक्स्ट स्लाइड का देखिए, ग्राइंडिंग करते समय पदार्थ के नरम कण ग्राइंडिंग व्हील के बीच फंस जाते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो नरम पदार्थ के कण ग्राइंडिंग व्हील के फंस फंस जाते हैं, इसे लोडिंग कहते हैं। जिस तरीके से हम किसी चीज़ को खाते हैं तो दांतों में छोटे छोटे जो है पीस फंस जाते हैं, उसे भी लोडिंग कहा जाता है। लेकिन इसमें ट्रूइंग दिया गया है, ग्लेजिंग दिया गया है और ड्रेसिंग दिया गया है। तो ट्रूइंग जो होती है, ट्रूइंग व्हील की जाँच की जाती है तो कहीं क्रैक तो नहीं है, इसमें जाँच होती है। और इसमें ड्रेसिंग में हम व्हील को कंसेंट्रिक करते हैं और ग्लेजिंग में जो हमारा बॉन्ड हार्ड होने के कारण हमारी व्हील ऊपर से चिकनी हो जाती है, उसे ग्लेजिंग कहते हैं। अगला 0.8 परसेंट से कम कार्बन वाली प्लेन कार्बन स्टील, यानी जिसमें कार्बन की मात्रा 0.83 परसेंट से कम है, अर्थात कार्बन कम है तो वो देर में गर्म होगी, और जब देर में गर्म होगी, देर में गर्म होगी तो उसका टेम्परेचर हमें अपर क्रिटिकल रेंज से ऊपर रखना पड़ेगा, तो ऊपरी चरम सीमा से ऊपर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है। जब कार्बन अधिक होती है तो कोई आइटम जल्दी गर्म हो जाता है, कार्बन अधिक होने पर आइटम जल्दी गर्म हो जाता है तो उसका टेम्परेचर ऊपरी चरम सीमा से नीचे रखना पड़ता है। खैर, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऊपरी चरम सीमा से ऊपर। अगला क्वेश्चन, यांत्रिक सतह सूचक यानी मैकेनिकल सरफेस इंडिकेटर का जो स्टाइलस होता है वो किसका बना होता है? वो डायमंड का बना होता है, तो इसका आंसर डायमंड राइट आंसर हो जाएगा। अगला, यदि एक घटक का माप उसके आकार की लिमिट के बीच फिनिश किया गया, यानी किसी भी जॉब को उसके लिमिट में फिनिश किया गया है तो वो स्वीकृत साइज होता है, उसे हम एक्सेप्टेड साइज कहते हैं, एक्सेप्टेड साइज कहा जाता है, क्योंकि वो हमारी लिमिट के बीच में बनाया गया है। यदि लिमिट से ओवर बनाया जाता है तो वो रिजेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन, कॉलर और शाफ्ट को अपने स्थान पर कनेक्ट करने के लिए किस स्क्रू का प्रयोग किया जाता है? कॉलर और शाफ्ट को अपने स्थान पर कनेक्ट करने के लिए हेक्सागोनल हेड स्क्रू का प्रयोग करते हैं जब पुली को शाफ्ट पर बांधा जाता है। अगला क्वेश्चन, स्क्रू पिच गेज का क्या कार्य होता है? तो स्क्रू पिच गेज क्या कार्य करता है? पिच को चेक करता है। पिच देखिए, पिच और पिच होता है एक क्रेस्ट से दूसरे क्रेस्ट के बीच की दूरी को हम पिच कहते हैं, तो इसका आंसर पिच हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीट्रिक माइक्रोमीटर में एक थिम्बल स्केल डिवीजन का मान क्या होता है? तो थिम्बल स्केल डिवीजन का मान 0.01 mm, तो डी आंसर इसका राइट आंसर होगा, जो उसकी लीस्ट काउंट के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन, ब्लॉक स्पीड लेवल का उपयोग क्या करते हैं? ये पिछले Uprvunl exam में आया था। ब्लॉक स्पीड लेवल से अनुदैर्ध्य और ऊर्ध्वाधर, यानी कि इससे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों सतह चेक की जाती है। एक प्रिसीजन स्पीड लेवल होता है, उससे केवल हॉरिजॉन्टल सतह चेक की जाती है। बॉल बेयरिंग लगाते समय शाफ्ट के आंतरिक रेस में किस प्रकार का फिट किया जाता है? तो कोई भी बेयरिंग लगाते समय इंटरफेरेंस फिट होता है और उसमें हथौड़े के द्वारा चोट लगाते हैं तो इंटरफेरेंस फिट का ड्राइविंग फिट सही आंसर हो जाएगा। यदि ड्राइविंग फिट नहीं है तो इंटरफेरेंस फिट उसका आंसर लगा सकते हो। अगला क्वेश्चन, प्लास्टिक को ऊष्मा दबाव द्वारा बिना रासायनिक परिवर्तन के आकार में ढाला जाता है, उसे हम थर्मोप्लास्टिक कहते हैं, जिसे हम दबाव और गर्मी के द्वारा किसी भी आकार में बदल सकते हो। जिसको नहीं बदल सकते हैं वो ए आंसर होगा थर्मोसेटिंग, लेकिन जिसको बदल सकते हैं उसका आंसर होगा थर्मोप्लास्टिक। अगला है, कपलिंग को शाफ्ट में जोड़ने में तब प्रयोग किया जाता है जब अक्सर अलग अलग करने पड़े, दो शाफ्टों के बीच थोड़ा सा मिसअलाइनमेंट हो, तभी हम कपलिंग का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन, मृदु लोहे में चिपिंग के लिए छेनी का कर्तन कोण क्या होता है? तो माइल्ड स्टील में छेनी का कर्तन कोण 55 डिग्री और कास्ट आयरन के लिए 60 डिग्री और कॉपर के लिए कॉपर और जिंक के लिए हम 35 डिग्री और पीतल के लिए 45 डिग्री रखा जाता है और हार्ड धातु के लिए 75 डिग्री रखा जाता है। अगला बढ़ते हैं, छोटे कार्यों को ड्रिल करने के लिए एकल स्टील के ब्लॉक से तैयार जिग को क्या कहते हैं? यानी छोटे कार्य के लिए, तो छोटे कार्य के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? सॉलिड जिग का प्रयोग करते हैं, तो इसका सॉलिड जिग राइट आंसर हो जाएगा। किसी गेट बाल में स्पिंडल थ्रेड घिस जाने से क्या होगा? जब थ्रेड घिस जाएगी तो ना तो बाल खुलेगा और ना ही बंद होगा, तो इसका डी आंसर राइट आंसर होगा। स्पिंडल की घुमाने से बाल्ब ना तो खुलेगा और ना ही बंद होगा। छोटे टेपर शाफ्ट पर वुडरफ की का प्रयोग किया जाता है। वुडरफ की जो होती है इसे हाफ चंद्राकार की भी कहते हैं क्योंकि ये गुलाई में बनी होती है। गुलाई में बनी होने से ये आसानी से अपने आप सेल्फ अलाइनमेंट में आ जाती है, अर्थात घूम के सेंटर में आ जाती है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट, कठोर मटेरियल की टर्निंग के लिए कार्बाइड टिप टूल पर। तो कठोर मटेरियल पर निगेटिव रेक एंगल दिया जाता है, ये मैंने कई बार बता चुका हूँ। तो इसमें निगेटिव रेक एंगल दिया जाता है, चाहे वो कार्बाइड टिप टूल हो चाहे डायमंड टूल हो, निगेटिव रेक एंगल ही रहेगा। कपलिंग को शाफ्ट में जोड़ने के लिए, तो इसका आंसर मैं बता चुका हूँ, दो शाफ्टों को जोड़ने, अलग करने और मिसअलाइनमेंट के लिए हम कपलिंग का प्रयोग करते हैं। किसी गेट बाल में स्पिंडल की थ्रेड घिस जानी, ये भी क्वेश्चन बता चुका हूँ, ना तो खुलेगा और ना ही बंद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, कपलिंग में सेल्फ अलाइनमेंट हो जाती है वुडरफ की, जो अर्ध चंद्राकार चाबी का प्रयोग करते हैं टेपर शाफ्ट पर। इसके बाद बीसवें क्वेश्चन में हमें बताना, देखिए इसमें दो पुलियां बनी हुई, एक ए पुली है और बी पुली है। शायद मैं क्वेश्चन पिछले कल के वीडियो में बता चुका था, लेकिन आप देख लीजिए इसको। देखिए ये इस तरीके से घूम रही क्लॉकवाइज, ये भी क्लॉकवाइज घूम रही है, ये ढीली बेल्ट है, देखिए ये ये टाइट बेल्ट है, तो इसका जो ड्राइवर होगा वो ए, ए इसका ड्राइवर पुली होगी। अगला बढ़ते हैं, तो अब क्वेश्चन आज के लिए इतना ही। ओके बाय बाय। आप क्वेश्चन करते रहिए और प्रैक्टिस जरूर करिए। आपको प्रैक्टिस जिस दिन एग्जाम है उसके सुबह तक करना है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay bye bye.